आज मैं आपको एक बहुत ही सामान्य जो एक बिमारी हो गई है लेकिन बहुत ही गहरा असर एक व्यक्तित्यों पे डाल ले वाली बिमारी के बारे में बताऊंगा और उसका इलाज बताऊंगा वह बिमारी है OCD Obsessive Compulsive Disorder Obsessive Compulsive Disorder क्या होता है पहले इसको समझने इसको समझना ही थोड़ा सा पीचिदा है थोड़ा सा कटिन है जो लोग आपने देखा होगा कभी ऐसे लक्षन उनमें दिखाई देता है कि चीजें ठीक रखने की आदत होती है उनको जैसे चपल रखी है तो चपले सारी वो ठीक करके रखेंगे तूथ ब्रश है ब्रश को भी ठीक करके रखेंगे पलंग की चादर को बिलकुँ ठीक करके रखेंगे या किसी भी तरह की विवस्ता, कापी किताब, कागज हैं, उनको भी बहुत विवस्ता बना के रखेंगे हर चीज को बार-बार साफ करेंगे फोन को हाथ लगाया है, तो फोन पर फिर कपड़े से साफ करेंगे, टीशू से साफ करेंगे और कोई आएगा जाएगा अगर तो उस जगह को साफ करेंगे फिर, तो सभाई का बहुत ध्यान रखेंगे और विवस्ता का बहुत ध्यान रखेंगे, जुरूरत से ज्यादर ध्यान रखेंगे तो अपने आप में तो ये कोई बहुत गंबीर बीमारी नहीं है क्योंकि हम सब को ही इस बीमारी का थोड़ा बहुत अवश्य ही है जो मैंने लक्षण अभी बताए उन में से कुछ न कुछ तो आप पे अपलाई होता ही होगा थोड़ी मात्रा में ही तो ऐसा नहीं है कि ये बीमारी बहुत ही अलग है हमारे वक्तितु से क्योंकि मानसिक बीमारी है इसलिए उसको पकड़ पाना थोड़ा सा कठिन होता है शरीर में बीमारी दिखाई देती है या मैसूस होती है डारेक्टली तो उस तक पहुछना सरल होता है तो अब हाथ गंदे हो गए आपके अब जब आप हाथ दोने के लिए जाएंगे तो एक बार हाथ दो लेंगे तो एक बार जब आपके हाथ साफ नहीं होंगे तो आप क्या करेंगे दूसरी बार हाथों को दोहेंगे ऐसा ही करेंगे ना जब तक हाथ साफ नहीं होंगे तब तक आप हाथ धोएंगे बस यही उन लोगों का तरक होता है कि अगर एक चीज़ को ठीक किया विवस्थित किया कब तक ठीक करोगे जब तक वो होना चाहे लेकिन वो कोई डिसाइड करने वाला नहीं ना आपने तो एक बार में हाथ धो लिए लेकिन उनको लगता है कि एक बार में हाथ धोना बहुत नहीं है दो बार चार बार पांच बार पूरा साबुन खतम कर देंगे हाथ धो दो के ऐसा भी कई वर होता है बहुत severe cases में, लेकिन ये बीमारी क्यों खतरनाक है और आज मैं क्यों इसके बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ और गहरी मानसिक बीमारीया हैं जिनको यह जनम देती है, यह जनम दाता है, अपने आप में तो कुछ खास करती नहीं, लेकिन आगे भूत ज्यादा नु और ऐसी चोटी चोटी बात होगी सब्जी बनानी है अभी तक सब्जी लेकर नहीं आये सब्जी वाला नहीं आया ऐसी चोटी चोटी बात होगी बहुत चिंता मान लेंगे वह पैनिक अटेक होता है अचानक ही मानसिक रूप से आपको शोक लग जाएगा आपको धक्का लग जाएगा आप किसी गहरे विचार में पड़ जाएंगे चीख न चिला न शुरू कर देंगे पैनिक अटेक कहते हैं इस तरह के लक्षण है उसके और डिप्रेशन में भी जो है लेकि मन में बहुत गहन दुख होगा ऐसी अवस्था आजाती है तो आप अपने आपके उपर पहले तो फिर अपने आसपास नजर घुमाएं तो देखते हैं हम कितने लोग ऐसे आप खोज पाते हैं इस बीमारी का नाम है OCD शोट फोम में इसे कहते हैं और Obsessive Kumble Seat Visor जी मैंने जैसे बताया आपको अब बात करते हैं इसके इलाज की स्वर विज्ञान में स्वर योग की साहिता से कैसे हम इसका इलाज कर सकते हैं भगवान शिव के द्वारा उपतेशित स्वर विज्ञान किस तरह से हमारी साहिता कर सकता है इस मानसिक रोग से बा चंद्रस्वर में चंद्रस्वर आपका जागरत रहे और आपने कपालभाती करनी है जैसे आप देख सकते हैं सुन सकते हैं श्वास की आवाज को मेरा चंद्रस्वर अभी जागरत है तो चंद्रस्वर के जागरत रहते इस तरह से तेजी से स्वास को बाहर छोड़ना है बाहर फैकना है धोकनी की तरह मुझे लगता है आप सभी लोग इस क्रिया से इस अभ्यास से परीचित है चंदर योग के खुले होने के समय एक्टिव रहते हुए आपने कपाल भाती का अभ्यास करना है यह है स्टेप वन दूसरा स्टेप क्या करना है आपने इसके लिए हो सकता है आपको एक गुरू की आवशक्ता पड़े त्राटक क्रिया है योग में त्राटक क्रिया में हम घी के दिये का परियोग भी करते हैं कुछ ना मिले तो मुम्बत्ती का परियोग भी करते हैं चांद को भी देखकर त्राटक्रिया की जाती है तो जब आप मुम्बत्ती की लोग को देखना शुरू करेंगे अपनी नजरों को उस पर टिका कर बना कर रखें और तब तक देखते रहें जब तक आपके आँखों में से पानी निकलने ना लगे पलक आपने नहीं जबकानी है यह निश्चित करें कि मुम्बत्ती या दिया आपकी आँखों के लेवल के बराबर हो ना नीचे हो ना उपर हो अगर नीचे होगा तो आपको नींद आएगी अगर उपर होगा तो आपके सिर में दर्द होगा तो कोशिश ये करें कि आपके आँखों के लेवल के बराबर वो जो लो है आपने देखनी है प्रकाश की लो उसे देखना शुरू करें और देखते रहें एक टक होकर एक टक होकर देखते रहें पलग ना जपकाएं शुरू में थोड़ा कस्ट होगा लेकिन थोड़े अभ्यास के बाद आप इस कर ने में सक्षम होगे जब क्रिया का अंत करें तो दोनों आखों को बंद कर लें और अपनी शौस पर ध्यान लगाएं यह क्रिया आप शुरू में अंत कर सकते हैं इसका 20-25 मिनट के बाद ठीक, 20-25 मिनट के बाद इसको आप समाप्त कर दीजिए दोनों आखों को बंद करके विश्राम कीजिए, आराम कीजिए उसके बाद चाहे आप किसी वेक्ति को यह बताएं या ना बताएं कभी ऐसा होता है ने, जैसे आपने पोस्टर लगे पड़े होंगे बिना बताएं शराब छुड़ाएं तो इस तरह भी को बताते नहीं है कि तेरी शराब छुड़ाएंगे हम अब तो ऐसे ही यह क्रिया है किसी वेक्ति को अगर है तो बिना बताएं ही आप उसको करवा देंगे तो भी पूरा पूरा होगा अगर आप समझते हैं अगर आप इतने बुद्धिमान है इतने सजग है आपको लगता है आपको यह रोग है तो आप अभ्यास करें स्वयम इस रोग से आप बाहर आने में सक्षम हो जाएंगे और अनेक लोगों ने प्रशन मुझ से पूछा है कि मैं ओनलाइन क्लासिज लेता हूँ या नहीं मैं ओनलाइन क्लासिज नहीं लेता हूँ हाँ आपके प्रशनों का उत्तर देता हूँ जवाब देता हूँ आप जब मेरे चैनल को जॉइन करेंगे तो मेरा फोन नमबर आप देख सकेंगे और मैं आपसे बात भी करता हूँ फोन पर भी और हर तरह सी जैसे भी संबब आपकी समस्या का समधान करने का पुरा प्रियास करता हूँ जो लोग मुझसे जुड़े हैं वो जानते हैं अगर पांच या साथ लोगों का एक ग्रूप होगा तो मैं ओनलाइन क्लास भी लेने क्या विचार कर सकता हूँ मैं ले सकता हूँ वो भी तो आज के लिए इतना ही आशा है आप OCD नाम की भीमारी से बाहर आएंगे धन्यवाद, ओम नमस्षवाए